हेलो गुद मॉर्निंग फ्रेंद्स वैलकम टू एलीट स्टडी प्लेटफॉर्म आज आपके लेकर आए कौंटिटेटिटिव एप्टिडूड का एक और शांदार सेश्रम तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मॉर्निंग मोटिविशन के साथ प्रैक्टिस मेक्स पर् दो तिन दिन के बाद हम भूल जाते हैं जब आप प्रैक्टिस करोगे चीज आपकी याद हो जाएगी और आपके इस इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का सेशन क्वेशन क्या है देखिए तो मतलब जो भी यह क्वेश्चन दे रखें यह अप्रोक्सिमेशन के हैं तो आपने ध्यान रखना है अब कैसे करना इसको तो सबसे पहले यहां पर लिखा है इससी के सब्सेंट आप इसको लिख दे रहा हूं मैं एक्स उपान हंडर्ड इंटू में कितना सेवन हंडड इससी केंसल आउट तो कितना आ जाएगा सेवन एक्स माइनस में अब यहां ट्वूर परसेंट है मैं क्या कर रहा हूं इसको 1550 कर दे रहा हूं पंदरा सब पचास तो 24 गुना 5 कितना आगे 120 ठीक है जी 24 गुना 5 एक्सो बीस 12 कितना आगे 132 ठीक है फिर 13 कितना हो गए 37 372 डबल जीरो और आपको पता है यह जो परसेंटेज है नीचे जाएगा तो उसके साथ यह 2-0 कैंसल आउट हो जाएगी तो ultimately यहां बचेगा 372 माइनस 11 अपॉन 17 इनटू मैं देखिए क्या है यहां पे यह जो 35 है किहा इसको लिख सकता हो मैं 34 अपॉन 18 और जो 71 है किहा इसको लिख सकता हो मैं 72 जैका 17 से किटेगा दो बार 18 से किटेगा देखो 30 है clear है अगर इन दोनों को add करोगे तो बनेगा आपका देखो 460 इधर minus का होगा ना तो उदर जाके plus का हो जाएगा तो 30 plus कर लिजे 460 में तो बनेगा 7x equals to 490 490 देख रहा है जी 7 से गट रहा है है मतलब यह option इसका सही answer है clear तो चलिए यह I hope समझाया होगा आपको चलिए next question के दरफ चलते है ठीक है अगला question क्या है देखिए यहाँ पे लिखा है 1511 and 1 by 12 तो मतलब यह 15 सही 11 वटे 12 एक्चुली ठीक है इसको लिखना कैसे है देखो 15 गुना में 12 कितना होगा 180 plus में 11 कितना होगा 300 तो ultimately से cancel 3 से कट गया चार बार और तुम देख पा रहे हो तो यह 192 लिख दे रहा हूँ में इसको इससे मेरी calculation आसान होगी 48 चौक होता है 92 तो कहने का मतलब यह पूरी टर्म को solve करके कितना आएगा तुमारे पास 48 आएगा ठीक है चलिए 48 आगया बचगे साथ 76 11 गोना 66 10 बचे 104 995 बचगे 54 होगा लेकिन मैं 5 मान के 55 मतलब 4695 बन जाएगा clear प्लस में कितने 14 का स्क्यर मतलब 196 और प्लस करना है ठीक है तो यह हमने यहाँ पर लिख दिया तो 48 प्लस 196 तो कितना बनेगा वो बन जाएगा 244 ठीक है अब थोड़ा सा आइडिया लगाते हैं भई देखो 4 गुना में सरी 3 गुना में 46 तो 45 गुना में 3 कितना होते हैं 135 होते हैं 135 का मतलब यहाँ पर अगर 2 0 और होती तो 13,000 से उपर जाता है तो इसका मतलब उसके नीचे वाले दोनों ऑप्षिन क्या होगे चैंसल आउट होगे अब थोड़ा सा और आइडिया लगाते हैं 4 गुना 3, 12,000 तो यह बनेगा ठीक है 6 गुना 3, 18, 13,800 होगे 200 और प्लस कर लो 14,000 तक पहुंच गे तुम और 100 गुना 3 300 तो 14,300 के आसपास यही एक option है बाकी सब cancel out हो जाएगा ठीक है तो आप ऐसे भी इसको कर सकते हो बाकी आप क्या करिए इसको multiply करो और 244 उसमें add करो बिल्कुल आपको इसी क्यास पास वाला कोई number मिलने वाले ठीक है I hope यह चीज़ समझ आईए तो आप by elimination of options इससे भी questions को कर सकते है ठीक है चलिए नेक्स question पर चलते हैं अगला question है आपके पास 35 इंटू मैं एक मिनट क्या है जी 35 इंटू मैं 55 जो 55 इसको लिख दिया 56 आठ से कटा 7 बार तो जब 7 बार यह कट गया है तो कितना आएगा 8 गुना 7 आपके पास थोड़ी से टेक्निकल इशू आ गया था चलिए स्टार्ट करते हैं 35 इंटू 55 इसको लिख सकता हूँ 56 आठ से कट गया यह 7 बार 35 गुना 7 कितर है देखो 245 है माइनस मैं अब यहां 26% of 689 है तो इसको मैं लिख दे रहा हूँ 25% clear और यहां पर लिख दे रहा हूँ 688 अब ऐसा क्यूं कर रहा हूँ तो क्योंकि option के तरफ एक बारी नजर डालिए option आपके काफी दूर दूर है तो इसमें अगर मैं 1% कम भी कर दो 680 का 1% approximately 7 आएगा ठीक है 700 का 1% अगर आपको निकालना तो वो 7 होता है तो 688 साथ से भी कम है तो जो आपका अंसर है उसके ओपर कोई फरक नहीं पड़ने बाद अब होगा क्या देखो जो 25% है इसको लिख सकते हो आप 1 upon 4 इंटो में 688 clear है तो यह कट जाएगा कितने टाइमस यह कटेगा 172 टाइमस done अब प्लस में 9 क्यूब तो कितना है वो 739 है तो मैंने गया किया इसमें 739 प्लस कर लिए पहले ठीक है तो बन गया 4, 4, 2, 6, 7 974 तो यहां से मिलगी clear है तो 974 ही आ गया 172 उसमें से तुम्हें माइनस करना है भी अगर 114 माइनस करना होता तो कितना आता ठीक है तो 174 माइनस करना होता तो 800 आता न लेकिन यहां से 172 माइनस करना है तो इसका मतलब यहां से 172 जब तो माइनस करोगे तो approximately कितना आ गया यह 802 के आसपास बनने वाले ठीक है अब 7 से इसको cancel out करते हैं जरा तो भी 16 गुना में 7 होता है 112 बचगे 2 27 7 गुना में 3 होता है देखो कितना 21 clear है 7 गुना 3 अगर 21 है तो आगे बचगे आपके पास 69 तो इसको मैं 9 से काटते रहा हूँ चलो 1649 इसको मान लेते हैं 1649 है उसमें तो मैं approximately 800 प्लस करने तो कहीना कि यह 2430 के आसपास आ रहे नहीं आ रहे है तो यही इस question का answer बन जाएगा देखी यह minus था इदर तो जब मैं इसको इस तरफ लेके आऊँगा तो यह क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा और इस तरफ कितना तुमारे पास 802 था तो कहीना कहीं यह इसका answer बनने वाले है ठीक है I hope यह चीज़ समझ आई है ठीक है चलिए next question पर चलते है अब अगला question क्या है देखी तो question कहा रहा है 3374 divided by 125.13 क्या करिए जो 3374 है मुझे दिख रहा है यह 3375 है यह कितना 125 है और साथ में इन दोनों का cube root अभी cube root क्यों आया कि बाहर power 1 by 3 है तो जैसे power 1 by 3 दिखती है तो cube root अगर 1 by 2 होता तो मैं यहाँ square root लेता clear है फिलाल यहाँ पे cube root है clear आपको मैंने बताया है पहली class में ही कि cubes आपको कितने तक याद होने ची कम से कम 20 तक याद होने ची किसका क्यों होता है यह 15 का है यह किसका है यह 5 का है तो ultimately यह 5 से कट जाएगा कितनी बार 3 बार तो इसको solve करते ही 3 मिल गया clear अब 11 से कितनी बार कट रहे देखो 11 गुना में 3, 33 है 3 बज़ के 32 तो मैं 3 ही मान ले रहा हूँ उसको भी 11 गुना 3, 33 हो जाएगा तो plus में 33 आ गया यहाँ पर clear equals to x square minus का 28 ठीक है इसको 28 मान ले तो यह कितना होगा 36 28 उदर minus का इदर आके plus हो जाएगा तो 36 और 28 कितने होगे तो plus करिएगा यह आपको मिलने वाला है x square equals to 64 और अगर x square equals to 64 है तो भी under root 64 का कितना आने वाला है 8 simple तो approximation सबसे आसान है जी अगर bank के paper में या कहीं भी आपका approximation की question आते है ना तो आप समझ लीजिए वो free के marks है ठीक है तो I hope यह चीज़ आपको समझ आईए चलिए next question पर चलते है question number 5 पर क्या है fifth question देखिए तो यहाँ पर लिखता है जी x minus में this 11.13 का square तो मैं इसको क्या कहर रहा हूँ minus लिख देता हूँ लेकिन इसको लिखूंगा 11 into 11 जा चलो 121 भी लिख सकते हो इसको 11 का square 121 है divided by कितना है 363 into 121 तो यह कट जाएगा कितने से 3 से ठीक है यह 3 से कटा तो 121 कितने से कटा देखो 40 से कट जाएगा यह तो approximately यहाँ पर लिख दे रहा हूँ x minus 40 done यहाँ से कितना आ जाएगा x minus 40 यह 40 आपके पास बच जाएगा plus मैं 7 का cube कितना है तुमारे पास 7 cube is solve करोगे तो 40 इसमें से minus करने पड़ेंगे ठीक है तो इसको इस तरफ करते है जराब तो यहाँ पर तुमारे पास बच रहा है x plus मैं 303 clear equals to अब तुम्हें 16% निकालना है किसका इसका इसको मैं क्या लिख दे रहा हूँ 250 लिख दे रहा हूँ ठीक है तो भी 16% जब तुम 200 का निकालोगे तो यह कितना आएगा यह 40 आने वाल है ठीक है कैसे अब आप बोलो कि 40 कैसे आया तो भी यह जो 16% 200 का है मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ 25% ठीक है क्या लिख सकता हूँ 25% किसका 100 रोकिए एक मिनट इसको साइड में लिखते हैं जरा तो इसको लिख सकता हूँ मैं 25% of 160 कैसे तो यहाँ पे जो तुम 200 लिख रहे थे वो 0 इदर चली गई और जो परसेंटेस थी यह 25 के पास आगी ठीक है तो बन गया 25% of 160 तो मुझे देख रहा हूँ कितना है वो तो 40 है आगे है 5669 divided by 7 तो अब इसको करना है 7 से divide तुम देख पा रहे हो तो कितने से कट जाएगा यह यह कटेगा 8 गुना में 7 56 है आगे लग गया आपके पास 0 और यह 9 से कट गया तो इसको 10 भी मान चकते है 810 उसके आसपास ही है कोई दिक्कत नहीं अगर इसमें 70 लिखा होता तो अराम से इकट जाता 810 बन जाता तो फिलहाल यह बन चुका है तुम्हारे पास कितना एक्स इक्वस टू भी यह बन गया 810 चाली साड़े 800 मान लेता हूं में इसको और उसमें से तुम्हें अप्रॉक्सिमेटली 300 कर माइनस करना है थीक है तो साड़े 800 में 300 कर माइनस करना है तो 550 तुम्हारे पास यह बनने वाला है अगर समझ ना आए तो एक वारी वीडियो को रिपीट कर लेना क्योंकि तो आराम से आप फिर से इस चीज़ को रिपीट कर सकते हैं फिर भी दिक्कत है तो आप कमेंट सेक्शन में बताईए मैं आपके डाउट्स जरूर लोंगा कल के वीडियो में आपको दो होमबक दिये थे लेकिन वो किसी बच्चे ने नहीं किये एक आदा बच्चा इसने वहां पर कमेंट किया मतलब कोई वीडियो नहीं देख रहा है पुरा तो फिर मैं उनको बताऊंगा भी नहीं आगे सेक्शन में जो भी आपके डाउट्स थे ठीक है तो प्लीज कमेंट करिए डाउट्स अपने पूछिए तो मैं आपको नेक्स वीडियो में ज़रूर लेके आओंगा चलिए स्टार्ट करते हैं इस कुश्यन को 4128576 तो मैं क्या कर रहा हूँ इसको 26 कर दे रहा हूँ ठीक है ऐसा करते है यहां भी कितना बन जाएगा देखो 6410 कैरी 4 उच्छे और कितना साथ है ना सॉरी साथ दुन और एक 10 आना था एक्चुली 1 कैरी 5 और एक 6 और एक 7 और 47 और इसको डिवाइड करना है कितना से 25 से उनको कितना आएगा यह आजाएगा 25 गुना में 1 कितना बच गया आपके पास 22 बचा 220 पका पास 25 गुना में 8 200 है फिर 20 बचे फिर 200 हो जाएगा tem 88 आजाएगा आपके पास आई होप यह चीज के लिए रहे प्लस 18 का स्केर कितना है 324 है एड कर लो 324 भी ठीक है 8 2 10 3 4 1 502 मतलब 500 कर और और एड करने बढ़ेंगे तुम्हें 512 ठीक है 2 बाइ 15 2 बाइ 15 आफ कितना 1254 माइनस में 24 तो थोड़ा से क्या किया हमने यहां पर जल्दी कर दिया चली कोई दिक्कत नहीं यह बन गया 512 अब यहां पर 2 बाइ 15 और यह था 125 अब तुम्हें पता है 24 से तो जाएगा ने 25 कर लो 15 से गट जाएगा 15 गुना में 8 होता है 120 बच गया 5 52 15 गुना 3 45 है 7 बच गया 15 गुना 5 बच गया तो यह बन गया 2 गुना 835 तो यह 1670 है आपके पास अब 1670 में तुम 512 एड करने वाले हो और 24 माइनस करने वाले हो यह 2100 के आस पास जाने वाले है यह इस कांसर बन जाएगा 260 बागे तुम exact calculation करना चाहते हो तो कर सकते हो हाँ में तुमें एक चीज़ बताने वाला था यहाँ पे देखो माइनस का 24 तो इसमें से माइनस 24 कर लेते हैं तो यहाँ पे direct यह तुमारे पास कितना बन जाता 300 इसमें 188 प्लस करते तो 488 आ जाता फिर 1670 में तुमें सिर्फ 488 प्लस करना था वो भी तुमें यहाँ तक पहुंचा देता I hope यह चीज़ समझाईए जी clear है चलिए अगले question के तरफ चलते हैं जो next question है आपका तो लिखा है 1399.99 मैं इसको लिख रहा हूं 1400 divided by कितना 20 तो इसके साथ cancel out है कितना आजाएगा आपके पास 70 आगे equals to X प्लस में यह आपके पास है 425 clear यहाँ पर यहाँ पर इसको थोड़ा सहीतर solve करता है तो मैंने इसको लिख दिया 312 divided by 6 गुना में कितना 20 ऐसा क्यों कर रहा हूं देखो जाए 6 से कितने बार गटेगा है 6 गुना 5 30 बच गया 112 समझागी बात तो 52 गुना में 20 परी 50 गुना 20 कितना आता 1000 आता ही है है न 1000 आता तो लेकिन 52 गुना में 104 1040 है यह तो माइनस का 1040 इसको इदर ले आईए तो कितना बन जाएगे बनेगा आपके पास 70 प्लस कर लो तो 1110 उसमें से तुमें 425 कर माइनस करने ठीक है आगी बात समझे अगर 1110 में से तुम 425 माइनस कर लो यहाँ पर आ जाएगा 5 यहाँ बचके देखो कितने 10 10 में से 8 की कितना बचा तुमारे पास तो 10 में से दो गए तो 8 बच गया यहाँ बचा फिर से 0 तो 685 की आसपास यह बनने वाला है तो कौन से आप्शन आजाएगा 680 आजाएगा clear है बस यहाँ भी थोड़ा से ध्यान रखना था इसको 312 मान लो तो बहुत ही आसान से कुश्चन थे जाद है इसमें था नहीं कुछ तो इस कान से कितना आजाएगा 685 आजाएगा clear है simplification और approximation बहुत ही आसान है कल का जो session देएगा आप कभू रहने बारा है squares, cubes के उपर और साथ में ward mask का थोड़ा सा मैं आपको idea दूँगा उससे अगला जो session है आपका वो है quadratic equation का ठीक है जी तो ध्यान रखिएगा चलिए next question पर आते है यह आज की class का last question है इसके बाद 2 homework है आपके लिए तो 21.85 into मैं 5 तो इसको मैं 22 मान लो 22 और 22 गुना 5 तो ultimately यहां से तुम्हें 110 मिलने वाले है प्लस में 64 का square वो होता है जी 496 तो मैंने आपको बताया है ना कल आपके लिए squares का session है तो उसमें बताऊंगा कैसे आप फटाफट इसको कर सकते हो 496 को तुमने 16 से भाग करना था actually तो 16 से भाग कर लीजिए या ऐसा करिए देखो इसको ऐसे नहीं करते हैं तो थोड़ा सा आपके लिए असान हो जाएगा इसको क्या करिए 64 गुना 64 कर लो और डिवाइडेर भाई कितना कर लो 16 कर लो 64 से 4 बार कट गया 64 गुना 4 कितना हो गया 256 तो मतलब 110 में 256 में प्लस कर लो है ठीक है तो कितना देगा वह उच्छे 5 और 16 और 366 यहां पर बन गया है तो लेफ्ट एंड साइड पे तुमारे पास कितना है 366 है आई होप यह चीज़ के लिए रहे एकोस टू एक्स माइनस 28 परसेंट अफ दिस 899 899 को 900 लिख दू मैं तो कितना बन जाएगा यह 28 अपॉन हंडर्ड इंटू में 900 899 को 900 लिखती 28 इंटू 9 करना बढ़ेगा तो मैं 28 इंटू 9 28 इंटू 10 कितना होता तो 28 इंटू 10 आप बोलते 280 तो 28 इंटू 10 तू 80 है उसमेंसे क्या कर लो 28 माइनस कर लो कितना आएगा 252 आएगा तो 252 इसमें प्लस कर लीजी जैसी प्लस करो कि 628 65 11 एक 325 और 618 क्या सपासी अंसर तो कौन सा आजाएगा 620 आजाएगा इसका अंसर क्लेर है तो आई होब यह चीज आपको समझाई होगी अप्रॉक्सिमेशन बहुत यह आसान था इसलिए मैंने ज्यादा इसमें कुछ बिता है नहीं आपको फटा फट तिरफ कैंसल आउट करना था प्लस माइनस करना था तो भी आपका हो गया ठीक है जी तो अब कल के सेशन में आपको बता दिया हम लेकर आ रहे हैं स्केर सेंट क्यूब्स यह आपका होंबग है नाइथ कुश्चन स्क्रिंशॉट लेकर इसका अंसर बताईएगा मुझे कमेंट सेक्शन में यह भी आपका होंबग है ठीक है जी तो एक वारी कल का वीडियो भी देख लीजिएगा उसमें लास में दू आपके होंबग है उनको ट्राइ करिएगा सॉल करने की अगर नहीं आएगा तो कमेंट सेक्शन नों बताईएगा चले तो आज के लिए यही शेशन था आपके लिए तो इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमें फॉलो करते रिए तथा लाइक शेय में इतना ही था आप लोगों के लिए कल मिलते हैं आप लोगों से फिर से